Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों आज 11 मार्च है और आपका फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर छूट चुका है। एनालिसिस लेकर हम आपके लिए आ चुके हैं। हमें गाइस देखिए, आपको पता ही है हर दिन हम ईवीएस के काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आपके करवा देते हैं, तो आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है। हमें ईवीएस के लगभग सभी क्वेश्चंस मिल चुके हैं, बाकी सभी सब्जेक्ट के भी हमें क्वेश्चंस मिले हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आपको बता दें, चैनल पर पहली बार विजिट किया है आपने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि डेली एनालिसिस आपको हम दे रहे हैं और एमपी का नंबर वन एनालिसिस आपको यहाँ पर मिल रहा है, जो कि हम आपको आगे बताने वाले हैं। साथ ही टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आप बेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें, नोट्स, ई बुक वगैरह वो सभी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। अब हम फाइनली स्टार्ट करते हैं। आपके लिए टीईटी का ग्रुप बनाया है, इसको जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए, अगर अंतरिक्ष की बात करें गाइस हम ईवीएस में, तो अंतरिक्ष से दो तीन दिन से क्वेश्चंस कम बन रहे थे, बट आज फिर से क्वेश्चंस पूछे गए, चार पांच क्वेश्चंस आज देखने को मिले हैं। और खेलों से रिलेटेड करंट से जो खेल हैं या स्टैटिक जी के आप इनको मान लीजिएगा, खेल से रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन अब देखने को मिले हैं। तो ये रहा हमारा टॉपिक। अब हम क्वेश्चनों की ओर आगे बढ़ते हैं कि कौन क्वेश्चन एग्जैक्ट कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए जो क्वेश्चंस, देखिए हम एनालिसिस जो करवा रहे हैं गाइस डेली का, कल जो एनालिसिस करवाया था उसमें से करीबन मान के चलेगा चार से पाँच नंबर के क्वेश्चन सीधे सीधे बने हैं। क्लियर है? तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा बना है कि द वाल किसे बोला जाता है या दी वाल के नाम से किसे जाना जाता है। सही जवाब रहेगा राहुल द्रविड़ को दी वाल के नाम से जाना जाता है। यानी खिलाड़ियों के उपनाम भी आप एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस एक दो दिन से बन रहे हैं। बैडमिंटन के बैडमिंटन में जो शटल होता है इसको क्या कहते हैं? शटल कॉक या होता है, इसको क्या बोलते हैं? देखिए इसको चिड़िया हिंदी में बोला जाता है। शटल कॉक को ही संक्षेप में शटल कहते हैं। बैडमिंटन में वो वाला जो होता है ना, ये पकड़ने वाला, ये हाथ करके, अब इसका जो है इसको शटल ही बोलते हैं। अब ऐसा मुझे नहीं पता कि इसको बेसिक लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, बट इसको शटल कॉक बोलते हैं। तो I think आपको पता चल चुका होगा कि किसकी हम बात कर रहे हैं। शटल कॉक, इसको शटल बोलते हैं और इसको हिंदी में चिड़िया भी कह सकते हैं। और शटल कॉक को हिंदी में चिड़िया कहते हैं। शटल कॉक का वजन लगभग चार दशमलव चार सात ग्राम से पाँच दशमलव पाँच एक ग्राम तक हो सकता है, यानी इसके बीच में इसका जो कि वजन रहता है। तो ये बात रही। अब इस तरह से क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं और खेलों से रिलेटेड इस तरह से कभी ट्रॉफी पूछ लेते हैं तो कभी कोई क्या कोई क्या, इस तरह से आपके क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। गाइस हम एक चीज़ आपको बताना चाहेंगे, अगर आपका एग्जाम अभी नहीं हुआ है, टाइम है एक दो दिन का, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप कितना ही आपको डिफिकल्ट घुमा फिरा के क्वेश्चन दे दे आप बड़ी आसानी से कर पाएंगे। और गद्यांश पद्यांश हिंदी में पैसेज वगैरह जो क्वेश्चन है इंग्लिश में पैसेज वाले, उनके लिए तो आपको प्रैक्टिस हंड्रेड एंड टेन परसेंट करनी होगी। बिना प्रैक्टिस के आप एग्जाम अच्छे से नहीं कवर कर पाएंगे, ये मुझे पता है, क्योंकि स्क्रॉल इतने डेढ़ डेढ़ पेज के क्वेश्चंस रहते हैं वो वाले पैसेज वाले, तो उसमें स्क्रॉल डाउन करने में ही आधा टाइम आपका निकल जाएगा और पेपर भी सॉल्व नहीं हो पाएगा। इसलिए प्रैक्टिस आप पहले कर लीजिएगा। यहाँ पर प्रैक्टिस हमने टेस्ट इसीलिए डाले हैं ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस कर ले। ये वाली ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखे। काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट इस पर अभी चल रहा है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, चंद्रयान टू को किस ध्रुव पर पहुंचना था? देखिए जो चंद्रयान टू लॉन्च किया गया, कब लॉन्च किया गया ये भी हम आपको बताएंगे। ये 2019 में लॉन्च इसको किया गया। कब किया गया? 2019 में 22 जुलाई को। क्लियर है? तो इसको जो पहुंचना था ये कहाँ पर पहुंचना था ये आपसे पूछा गया, दक्षिणी ध्रुव पर इसको पहुंचना था। ये आपका सही जवाब रहेगा। चंद्रयान टू, जिसको द्वितीय चंद्रयान भी बोलते हैं, यह चंद्रयान प्रथम के बाद में भारत का दूसरा चंद्र अन्वेषण अभियान है, जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने विकसित किया है, इसरो इसको निर्मित किया है। और ये जो अभियान है गाइस, अभियान को जी एस एल वी संस्करण थ्री प्रक्षेपण यान के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। इस अभियान में भारत में निर्मित एक चंद्र कक्षीयान, एक रोवर एवं एक लैंडर भी शामिल है। इन सब का विकास इसरो के द्वारा ही किया गया है। इसरो ने चंद्रयान टू को 22 जुलाई 2019 को श्रीहरिकोटा रेंज से भारतीय समयानुसार दो बज के तिरतालीस मिनट अपराह्न को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया था। तो ये याद रखिएगा डेट आप, 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया इसरो के द्वारा श्रीहरिकोटा रेंज से। और इस अभियान को श्रीहरिकोटा द्वीप के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से भूस्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान संस्करण three G S L V M K three द्वारा के, के द्वारा भेजा गया है। तो क्वेश्चन ये भी बनेगा कि चंद्रयान टू की जो लॉन्चिंग की गई है ये किस यान के द्वारा, किस प्रक्षेपण यान के द्वारा की गई, तो G S L V M K three जो प्रक्षेपण यान था इसके द्वारा इसको सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से जो कि इसको लॉन्च किया गया है। और उड़ान के समय इसका जो वजन है लगभग 3850 किलो था। लॉन्च के समय दिसंबर 2015 को इस अभियान के लिए 603 करोड़ रुपए की लागत आवंटित की गई थी। चंद्रयान टू के लैंडर जो है इसका नाम भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम एस विक्रम एस साराभाई के नाम पर रखा गया है। तो चंद्रयान जो टू है इसके लैंडर का नाम किसके नाम पर रखा गया है, तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक थे डॉक्टर विक्रम साराभाई, इनके नाम पर लैंडर का नाम रखा गया है चंद्रयान टू का। अब हम चंद्रयान टू की कुछ विशेषता भी है इसको भी देख लेते हैं क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। चंद्रयान के दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र पर एक सॉफ्ट लैंडिंग का संचालन करने वाला पहला अंतरिक्ष मिशन है चंद्रयान टू। पहला भारतीय मिशन है जो घरेलू तकनीक के साथ चंद्र सतह पर एक सॉफ्ट लैंडिंग का प्रयास करेगा या किया है। पहला भारतीय मिशन है जो घरेलू तकनीक के साथ चंद्र क्षेत्र का पता लगाने का प्रयास करेगा। तो ये तीन चार विशेषता है इसकी। और फोर्थ देश जो चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, तो ये तीन चार देश भी याद, ये चीज़ें भी याद रखिएगा, ये विशेषता इसीलिए हमने बताई है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा। क्वेश्चन इस तरह से बनते हैं। पहला भारतीय मिशन कौन सा है जिसने घरेलू तकनीक के साथ चंद्र क्षेत्र का पता लगाने का प्रयास किया है, तो ये आपका चंद्रयान टू ही होगा।
और इनसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए। देखिए कल आपका आ, कल आपका बृहस्पति का पूछा गया था कि बृहस्पति का जो उपग्रह है या कितने उपग्रह हैं या सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, इस तरह से क्वेश्चंस बना था आपका। और आज भी क्वेश्चंस बन चुका है कि मंगल के कुल कितने उपग्रह हैं। मंगल के गाइस दो उपग्रह हैं, ध्यान रखिएगा, दोनों के नाम आपको याद रखना है। मंगल जो ग्रह है इसके दो प्राकृतिक उपग्रह हैं, एक का नाम फोबस है और एक का नाम डिमोस है, इसको डाइमस भी बोलते हैं। तो इन उपग्रहों को मंगल के द्वारा पकड़े हुए क्षुद्रग्रह माना जाता है। और इन उपग्रहों की जो खोज की गई ये 1877 में असफ हॉल ने की थी और उसने इनका नाम यूनानी पौराणिक कथाओं के पात्र फोबस और डाइमस, जो कि युद्ध के देवता अरेस के पुत्र थे, इनके नाम पर इन्होंने इसका नाम, इन दोनों ग्रहों उपग्रहों का नाम रखा है। मंगल के पास दो चांद है, स्पेशली याद रखिएगा। जैसे अगर पृथ्वी के पास पता ही आपको एक चंद्रमा है, तो इसी तरह क्वेश्चन बना है कि मंगल के पास कितने चांद है, तो दो चांद है, एक आपका फोमोस जिसका व्यास 13.8 मील है और दूसरा है डिमोस जिसका व्यास 7.8 मील है। तो अगर आपसे क्वेश्चन बने कि मंगल का सबसे बड़ा चांद कौन सा है, तो इसका नाम रहेगा आपका फोबोस और उसके बाद में रहेगा डिमोस। जुपिटर यानी बृहस्पति, बृहस्पति ग्रह के 79 चंद्रमा है, ध्यान रखिएगा स्पेशली। और हमने आपको बताया था कि बृहस्पति का सबसे बड़ा चंद्रमा कौन सा है, ये भी हमने आपको कल बताया था। पिछले तीन दिन से ये क्वेश्चन हमको आपको करवा रहे हैं, इसको रट लीजिएगा क्योंकि ये आगे भी पूछा जाएगा। टाइटन शनि का सबसे बड़ा और सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा चंद्रमा है, तो शनि का सबसे बड़ा जो चंद्रमा है या चांद है ये हो जाएगा टाइटन। सौरमंडल का पूछा जाए तो पहला होएगा, सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा चंद्रमा रहेगा टाइटन, और सौरमंडल का पहला सबसे बड़ा चंद्रमा पूछा जाए तो ये बृहस्पति का रहेगा, उसका नाम हमने बता दिया है। आप कमेंट में हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा, पिछले दो तीन दिन से हम उसको आपको पढ़ा रहे थे। अगला क्वेश्चन बना है कि आरटीआई कब आया था, ये 2009 में आया था आईटीआई आरटीआई। और देखिए राइट टू एजुकेशन से रिलेटेड देश में बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के लिए देने के लिए राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 आरटीई लाया गया था। और ये कब लागू हुआ था आरटीआई, ये भी हम आपको बताएंगे। देखिए ये जो है 6 से 14 वर्ष की जो आयु के बच्चे हैं इनको मुफ्त शिक्षा की गारंटी देता है ये आरटीआई। और, और भारत की संसद ने 4 अगस्त 2009 को इस एक्ट को अधिनियमित किया था। तो ध्यान रखिएगा 4 अगस्त 2009 को ये अधिनियम, अधिनियम आया था राइट टू एजुकेशन का, आरटीई का। और इसको कब लागू किया गया, तो इसको लागू किया, किया गया 1 अप्रैल 2010 को। तो ये आप स्पेशली याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपका आगे बन सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया बच्चों का किस अधिनियम के तहत काम करना अपराध है, यानी जो फैक्ट्री वगैरह में इनमें काम करवाए जाते हैं बालकों से, तो वो किस अधिनियम के तहत उनका जो अपराध माना जाएगा। तो देखिए नाइनटीन एटी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी में बाल न्याय अधिनियम आया था और ये पारित किया गया। इसमें सारे देश में एक समान बाल अधिनियम लागू कर दिया गया है। और इस अधिनियम के अनुसार 16 वर्ष की आयु से कम के जो लड़के लड़कियां हैं, 18 वर्ष की आयु से कम लड़कियां और 16 वर्ष से कम के लड़के, इनके द्वारा कानूनी विरोध कार्यों को बाल अपराध की श्रेणी में रखा गया है।
अगर आपसे अनुच्छेद भी पूछ ले जाए कि संविधान के किस अनुच्छेद में ये वर्णित है, तो गाइस आर्टिकल 24, आर्टिकल 24 कारखानों आदि में बालकों के नियोजन पर रोक है। 14 वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को कारखाने में या खान के काम में करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या कि, या किसी अन्य खतरनाक काम में नहीं लगाया जाएगा, ये आर्टिकल 24 कहता है, तो ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा बना है यूरिया से कि यूरिया कैसी खाद है। यूरिया एक ऑर्गेनिक खाद है। यूरिया, इसको यूरिया फर्टिलाइजर बोलते हैं, स्टेबल ऑर्गेनिक खाद है जो कि मिट्टी की क्वालिटी को बेहतर कर सकती है। पौधों को नाइट्रोजन प्रोवाइड करती है ये और फसल की पैदावार को बढ़ाती है। इससे जो है आमतौर पर सूखा दानेदार और इस तरह से ये मिलती है। कृत्रिम विधि से सबसे पहले अगर हम बात करें कि यूरिया बनाने का श्रेय किसको जाता है, तो जर्मन वैज्ञानिक है वोहलर, इनको जाता है यूरिया बनाने का सबसे पहला श्रेय कृत्रिम विधि के द्वारा। अगला क्वेश्चन पूछा गया चंद्रयान कब लॉन्च किया गया। देखिए चंद्रयान 2 से भी क्वेश्चन बना है और चंद्रयान से भी क्वेश्चन बना है। देखिए चंद्रयान जो प्रथम है इसको 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया। भारत का प्रथम चंद्र मिशन ये था। एस डी एस सी सार श्रीहरिकोटा से 22 अक्टूबर 2008 को सफलतापूर्वक इसको प्रमोचित किया गया। अंतरिक्ष यान चंद्र के रासायनिक, खनिजी और प्रकाश भौतिकी मानचित्रण के लिए चंद्र सतह से एक सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा था। तो ये डिटेल है आपकी चंद्रयान फर्स्ट और चंद्रयान 2 के बारे में ऑलरेडी हमने आपको बता दी है। क्लियर है? आइए अब हम और आगे बढ़ते हैं। देखिए एक क्वेश्चन आपका पूछा गया, खेल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस बने हैं। खेल से करीबन मान के चलेगा खेल से 3-4 क्वेश्चंस बने हैं, जिसमें से एक खेल पुरस्कार भी आपका क्वेश्चन बना था। क्या क्वेश्चन था वो एग्जैक्ट याद नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछा गया शिक्षा का अधिकार अधिनियम। देखिए शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम है ये 2009 में आया था। 6 से 14 साल की उम्र के हर एक बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार इसके तहत दिया गया है। संविधान के 86वें संशोधन के द्वारा शिक्षा के अधिकार को प्रभावी बनाया गया है। सरकारी स्कूल सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराएंगे और स्कूल का प्रबंधन स्कूल प्रबंध समितियों एम एस एम सी द्वारा किया जाएगा। तो ये डिटेल है आपकी शिक्षा अधिकार अधिनियम की। अगला क्वेश्चन बना है कि किस उम्र के बच्चे के लिए अनिवार्य शिक्षा को लाया गया है। तो 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं इनके लिए हर एक बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार इसके तहत दिया गया है। तो ये इन 6 से 14 साल के बच्चों के लिए लाया गया है। 19 ये जो संविधान का जो संशोधन है 86 संशोधन है, ध्यान रखिएगा, इसके तहत इसको प्रभावी बनाया गया है। अगला क्वेश्चन पूछा है कंप्यूटर शिक्षण से एक क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहा है। अब क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन था ये पता नहीं चला है। अब हम बात करते हैं सीडीपी की। सीडीपी में वैज्ञानिकों से 4 से 5 क्वेश्चन आ रहे हैं। आविष्कार से रिलेटेड 1-2 क्वेश्चन देखने को मिले हैं। क्लियर है। नेक्स्ट है फ्रायड से भी रिलेटेड 1-2 क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। जीन पियाजे से 3 क्वेश्चंस आज देखने को हमें मिले हैं। इसके अलावा मोस्लो से क्वेश्चंस बने हैं, कथन से क्वेश्चंस बने हैं कि ये किस वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक का कथन है, इस तरह से।
स्किनर से क्वेश्चंस बने, वाइगोत्स्की से कथन आपके जो बने हैं क्वेश्चंस, वुडवर्थ से भी क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। तो वैज्ञानिकों से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। अवस्था, बाल्यावस्था, शिशु अवस्था, प्रौढ़ावस्था, ये जो अवस्था है इनको तो आप अच्छे से कर ही लीजिएगा, इनसे लगातार क्वेश्चंस बने। अवधारणाओं से भी क्वेश्चंस बने, संज्ञानात्मक विकास से क्वेश्चंस बने, और वैज्ञानिक को तो आप आई थिंक आपने निपटा लिया होगा, क्योंकि वैज्ञानिक का तो हर दिन पूछा ही जाता है। पूरा जो बाल विकास है ये पूरा वैज्ञानिकों पर ही बना हुआ है, या वैज्ञानिकों पर ही इनसे क्वेश्चंस सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। अब हम बात करते हैं हिंदी की। हिंदी में गद्यांश और पद्यांश ये सबसे इंपॉर्टेंट है हिंदी के लिए, क्योंकि पंद्रह नंबर के ये दोनों आते हैं, और ये पंद्रह नंबर के जो दोनों आते हैं ये इतने लंबे चौड़े होते हैं कि एक से डेढ़ पेज, एक से डेढ़ पेज जो होता है ये इस पे इतना बड़ा होता है गद्यांश और पद्यांश आपका। तो ये आप मान के चले कि अगर इनकी अच्छे से प्रैक्टिस आपने कर रखी है तो आप इनको अच्छे से बना लेंगे, अगर नहीं कर रखी है तो आप आधे से ज़्यादा टाइम तो पढ़ने में ही लगा देंगे, और पढ़ने में भी लगा देंगे वो बात भी चलिए ठीक है, बट स्क्रॉल डाउन जो करेंगे उसमें आपका सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। तो आप प्रैक्टिस अच्छे से करिएगा, हम ये नहीं कहते कि आप कहाँ से करें, कहीं से भी करिए, प्रैक्टिस करिएगा, इनकी से ऑनलाइन प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि ऑनलाइन स्क्रॉल डाउन करने में ही आपको दिक्कत होगी। ऑनलाइन प्रैक्टिस करिएगा, ऐसा नहीं कि बुक से आप प्रैक्टिस कर लें। अगला क्वेश्चन पूछा गया, अधिगम से क्वेश्चन बना है, शिक्षण विधि से क्वेश्चन बने हैं, जीवन पर्यंत समास से भी क्वेश्चन बने हैं कि जीवन पर्यंत समास कौन सी में कौन से समास है, इस तरह पर्यायवाची से और विलोम शब्द से भी आपके क्वेश्चंस पूछे गए, संधि से भी आपका क्वेश्चंस बना है। तो ये सभी टॉपिक है हिंदी के। अब हम बात करते हैं मैथ्स में। गाइस मैथ्स में विभाज्यता बिल्कुल भी देखने को नहीं मिली है। अनुपात समानुपात से क्वेश्चंस बने, घातांक से क्वेश्चंस बने, लाभ हानि से क्वेश्चंस पूछे गए, छोटी भिन्न बड़ी भिन्न से क्वेश्चंस बने, द्विघात समीकरण से काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, गुणनखंड से भी क्वेश्चंस हमें देखने को आज मिले हैं। इसके बाद में प्रतिशत से क्वेश्चंस बना है, साधारण ब्याज से क्वेश्चंस बना है, समबाहु त्रिभुज से क्वेश्चंस पूछे गया है, संख्या पद्धति से क्वेश्चंस बनाए, और गणित के शिक्षण के लिए क्या आवश्यक है, ये आपका गणित की पेडागॉजी का क्वेश्चन है। तो ये मान के चलेगा ये जो दस टॉपिक बताए ये दस क्वेश्चंस एज इट इज आपको देखने को मिले हैं। किसी किसी टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चंस पूछे गए तो वो आप ऐड कर लीजिएगा। इस हिसाब से अगर हम बात करें गाइस, इस हिसाब से अगर हम बात करें कि आपका जो मैथ्स है, मैथ्स में जो लेवल चल रहा है ये मान के चलेगा आपके पंद्रह नंबर के जो क्वेश्चन है सीधे सीधे मैथ्स से बन रहे हैं न्यूमेरिकल वाले, और बाकी का जो है आपको पंद्रह नंबर की पेडागोजी देखने को इसमें मिल रही है। कभी कभी थोड़ी बहुत आगे पीछे हो जाती है। अब हम बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में एक पैसेज आपको मिला है और एक पोएम मिली है, ये भी पंद्रह नंबर की होती है, इसमें पूरी ग्रामर होती है और ये भी काफ़ी लंबा चौड़ा होता है, जैसा हमने आपको बताया एक से डेढ़ पेज। तो इंग्लिश में भी सबसे ज़्यादा दिक्कत स्क्रॉल डाउन करने में ही आपको होगी।
तो आप प्रैक्टिस करिएगा, हम बार बार आपको यही बता रहे हैं। एडवर्ब से क्वेश्चंस बने, नाउन और प्रोनाउन से भी क्वेश्चंस बने हैं, एंटोनियम साइनोनियम से क्वेश्चंस बने, प्रीपोजिशन से क्वेश्चंस बने हैं। थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक है, वो जल्दबाजी में थोड़ा सा इधर उधर हो गया लिखने में, माफ़ी चाहेंगे उसके लिए। नाउन प्रोनाउन से क्वेश्चंस बने हैं, एडजेक्टिव से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तीन क्वेश्चंस बने हैं एडजेक्टिव से। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे टॉपिक है जिनसे क्वेश्चंस बन रहे हैं, बट इनसे जो क्वेश्चंस बन रहे हैं वो लगातार सेम बन रहे हैं, कुछ भी अलग देखने को इनमें नहीं मिल रहा है। बाकी ये वीडियो आपको कैसा लगा इसकी पीडीएफ हम आपको बता चुके हैं, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर इसकी पीडीएफ हमने आपको बना दी है और फोल्डर भी बना दिया है, वहाँ से जाकर इसकी पीडीएफ आप इस वाले कोर्स में आपको मिल जाएगी पूरी डिटेल। साथ ही गाइस ई बुक भी हमने डाल दिया आपके अच्छे से रिवीजन के लिए। हम आपको बता दें अच्छे से रिवीजन के लिए 500 सीडीपी वाली, वन लाइनर वाली और एमसीक्यू वाली दोनों हमने ई बुक डाल दी है। इसके अलावा आपकी ईवीएस की जो ई बुक है वो भी डाल दी है, सूचना प्रौद्योगिकी वाली, इसके अलावा अंतरिक्ष वाली वो भी हमने डाल दिए। सभी ई बुक और पीडीएफ इसमें नोट्स डाल दिए गए, तो आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया है तो इस वाले कोर्स में जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको सभी चीज़ें मिल जाएगी, किसी भी चीज़ को आपको ढूंढने की ज़रूरत अब नहीं है। तो आपको कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सपोर्ट करें, और चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को आप दबा दीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारे एक नए स्टडी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।